Hello everyone, my name is Madhav Dusad and welcome to Gyanshala with Masti. आज हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में बात करेंगे जो एक बुक से रिलेटेड है। तो रिसेंटली एक बुक रिलीज हुई है जिसका नाम है half earth our planet's fight for life और इसको लिखा है एडवर्ड ओ विल्सन ने। तो आज हम अ, इसी के बारे में बात करेंगे। तो इसमें बेसिकली उन्होंने ये कहा है कि हम हाफ earth को डिवाइड कर दें और हाफ earth हमारी लाइफ के लिए हो, एनिमल्स और प्लांट्स के लिए हो, और हाफ लाइफ हाफ earth हमारी अ, हमारे लिए हो, humans के लिए हो। और पर ये ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो ऐसा क्यों है? क्योंकि अगर हम earth को डिवाइड करते हैं तो हमारा most of the agriculture land हमारे एनिमल्स के पास चले जाएगा, जिससे एटलीस्ट 150 मिलियन लोग मर जाएंगे। और अ, इतने लोग मर जाएंगे तो अ, उसके बाद भी अ, हमारे पास इतना रिसोर्सेज नहीं रहेंगे कि हम अपने जैसे अभी काम करते वैसे ही काम कर सके। पर हमारा टेम्परेचर डिक्रीज होगा, ग्लोबल वार्मिंग कम होगी, पर ऐसा अ, नहीं हो पाएगा कि humans सर्वाइव नहीं कर पाएंगे, क्योंकि माइग्रेशन की वजह से काफ़ी लोग मर जाएंगे और हमारे आने के बाद भी हमें हमारे पास रिसोर्सेज की कमी होगी। पर एडवर्ड ने एक और बात लिखी है कि हमें ऐसा नहीं करना है। तो इसका एक और सोल्यूशन है। वहाँ पर हम आ, हर कंट्री में या फिर हर कॉन्टिनेंट में एक एरिया बनाएंगे जो एनिमल्स और प्लांट्स के लिए रिजर्व्ड होगा। तो उस एरिया को हमें अच्छे से प्रिजर्व करना होगा जिससे वहाँ पर ह्यूमन इंटरवेंशन नहीं हो। अगर वहाँ पर ह्यूमन इंटरवेंशन नहीं होगा और एक स्पेसिफिक एरिया प्लांट्स और एनिमल्स के लिए होगा तो ग्लोबल वार्मिंग कम होगी। तो अब हम बात करते हैं कि ये हो गया कि हम कैसे कर सकते हैं उसको ठीक। अब हम एक और चीज़ की बात करते हैं कि अगर humans नहीं होते earth पर तो कौन सी स्पीशीज़ इवॉल्व होती और कैसे इवॉल्व होती। तो आइए इसके बारे में समझते हैं। तो अ, हम देखते हैं कि अ, बहुत सारी इंटेलिजेंट स्पीशीज़ हैं हमारे earth पर humans के अलावा। जैसे एप्स थे वो इवॉल्व हुए humans में, पर और भी कई इंटेलिजेंट स्पीशीज़ है, जैसे आपको पता होगा डॉल्फिन्स, डॉग्स, कैट्स और काफ़ी अदर इंटेलिजेंट स्पीशीज़ हैं जो इवॉल्व कर सकती थी अगर ह्यूमन का इंटरवेंशन नहीं होता। तो जैसे स्क्विरल्स होती है, वो अपने सीड्स को ग्राउंड में छिपा के रखती थी जिससे कोई और इसको नहीं ढूंढ पाए, पर वो बेसिकली एग्रीकल्चर कर रही थी, क्योंकि अगर उसमें रेन आती और जो उन्होंने सीड्स प्रिजर्व करे थे वो उगते तो उनको पता चलता कि हम ऐसे एग्रीकल्चर कर सकते हैं और अपने प्लांट्स उगा सकते हैं। सिमिलरली डॉग्स भी ऐसा कर सकते हैं।
और डॉग्स भी बहुत इंटेलिजेंट स्पीशीज़ होती है, तो वो भी नए नए वेज निकाल कर अपनी अपनी को, अपनी स्पीशीज़ को इवॉल्व करते। और कैट्स के साथ भी ऐसे ही है। कैट्स जैसे बड़ी कैट्स जैसे लायंस और टाइगर्स, ये भी काफ़ी इंटेलिजेंट होते हैं। और जो सिंपल कैट्स होती है वो भी काफ़ी इंटेलिजेंट होती है। तो वो भी अगर इवॉल्व होती तो हम, वो हमारी जितनी इंटेलिजेंस की हो सकती थी। तो होप आपको इसके बारे में समझ में आ गया होगा कि ये टॉपिक क्या है और इसकी इम्पोर्टेंस क्या है। तो अगर आपको इस वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। बाय।